हेलो फ्रेंट्स अभी हवी हम ने देखा कि हम किस तरह से अपने डॉक्यूमेंट के अंदर टेबल इंसट करते हैं अब अगर हमारे पास कोई existing डाटा है जिसको हम चाहते हैं कि हम टेबल के फार्मैट में अंदर करने तो उसे हम किसे कनवर्ट कर सकते हैं यह हम देखते हैं कभी कभी ऐसा होता है कि आपने डाटा इंसेट कर लिया था पर आपने नहीं ध्यान रखा कि उसे एक टीबल के फॉर्मेट में भी दिखा सकते हैं तो यहां हम देखते हैं कि अगर पहले से कोई एंट्री हमने की थी और अब हम चाहते हैं कि वो एक टीबल के फॉर्मेट में आए तो उसे हम केसे दिखाते हैं तो हमारे सामने यहां पर वोल इंवार्मेंट डी का एक डॉक्यमेंट ओपन है मैं नीचे स्क्रूल करता हूँ तो यहां पर हमने अभी एक टीबल बनाया था और अब इस जगा पर हमारे पास टाइपस आफ ट्री का एक डाटा यहां पर अवलेबल है और अब मैं चाहता हूँ कि यह डाटा जो है यह प्रॉपर टीबल के फार्मेट में आए तो जैसे हमने देखाए मार्जिन पर क्लिक करते हैं और नीचे ड्राइग करते हैं तो हमारा जो भी डाटा हम टीबल के फार्मेट में कनवर्ट करना चाते हैं उसे select कर लेते हैं उसके बाद insert के अंदर जाकर हमारे पास यहाँ पर एक option है table table के अंदर जैसे ही आप click करते हो तो हमारे जो भी options थे वो disable है अभी और यहाँ पर आप एक नहीं चीज देख रहे हो जो है convert text to table यह क्या करता है यह करता है कि split a single column of text into multiple columns for example you can separate a column of full name into separate first and last name column यहने कि हमने जो भी text यहाँ पर select किया हुआ है उसको यह table के format में convert कर देगा तो जैसे ही मैं इसे click करता हूँ यहाँ पर एक dialogue box उपन होता है जिसके अंदर आप देख सकते हो कितने columns हैं कितनी rows हैं वो यहाँ पर आजाता है उसके बाद इसका autofit behavior किस तरह से रहना चाहिए fix column width होना चाहिए या फिर autofit to content होना चाहिए या फिर autofit to window होना चाहिए मान लेते हैं कि इसे content के हिसाब से autofit हो जाना चाहिए अब किस तरह से separate है और table किस तरह से form हो वो यहाँ पर पता चलता है separate text at अगर जीसे paragraph से separate कराना चाहिए तो paragraph से कर सकते हैं comma से कराना चाहिए कभी कभी हम इसा data बना लेते हैं suppose first name, last name, comma, contact number, comma तो जितने भी commas हैं वो आपके column names हो सकते हैं तो आप कॉमा से separate करा सकते हो, यहाँ पर अभी जो भी टाटा हमारे पास available है, उसमें tabs से separate किया हुआ है, इसलिए हम tabs से रखते हैं, अगर आपने कुछ और separator यूज किया है, तो आप other करके यहाँ पर box में वो separator insert कर सकते हैं, तो हमने tap के तुरू किया हुआ है, इसलिए मैं tabs को select करता हूँ, auto fit to content करता हूँ, और ok कर देता हूँ, तो जैसे मैं ok करता हूँ, तो आप देख सकते हूँ, यहाँ पर एक proper formatted एक table insert हो गया, आप इसको easily drag करके बढ़ा कर सकते हूँ, जिस तरह से आपको insert करना है, और जैसे हम table के अंदर click करते हैं, आप देख सकते हैं, यहाँ पर उपर design और layout के दो options open हो जाते हैं, यह दरसल में है table tools, अब किसी भी तरह का यहाँ पर format रख सकते हो, और किसी भी तरह का preset layout यहाँ पर से select कर सकते हो, इस तरह से आप अपने existing table को use करके यहाँ पर table insert करा सकते हो,